विस्थापितों को चार गुना मुआवजा। नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv और मैं हूं आपके साथ पल्लवी शर्मा। मैं आपके सामने हाजिर हूं himachal आज का मुद्दा लेकर। Himachal Pradesh में विस्थापन का दर्द झेल रहे लोगों को अभी इसी मूलभूत सुविधाओं से वंचित होना पड़ रहा है। वहीं सरकार की तरफ से मुआवजे के नाम पर विस्थापितों से हमेशा छल किया जा रहा है। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा है, Himachal Pradesh में स्थापित परियोजनाओं से जो भी लोग प्रभावित हुए हैं उन्हें सरकार चार गुना मुआवजा दे। उन्होंने याद दिलाया है कि भूमि अधिग्रहण कानून दो हज़ार तेरह के अनुसार चार गुना मुआवजा दिया जाना कानूनन सही है।
किसानों के नाम पर सियासत, सीधा सीधा कैसे? आ, अच्छा, राकेश टिकैत टिकैत साहब, ओंकार जी अब एक बड़ा चेहरा बन चुके हैं वो, आ, उनके परिचय की कोई बात ही नहीं है। जब भी नाम आता है लोगों के ध्यान में चेहरा आ जाता है उनका, चाहे वो himachal के हैं, बाकी जगह तो है ही है। धुआंधार दौरे पर है, आप देखिए पांवटा साहिब, नालागढ़ होते हुए है ना जी, बाकी ऊना, बिलासपुर, आज थे वो मंडी में, पत्रकारों से बातचीत भी की उन्होंने। हालांकि ओंकार जी एक चीज नजर आई कि उनके आंदोलन की दिशा himachal में, बाकी जगह तो मुद्दे कुछ और होते हैं, himachal में खासकर आज मंडी में जो उनका ये रहा जोर रहा, तो वो रहा जो बल में हवाई अड्डा बनने वाला है, उनके वो जो प्रभावित किसान होंगे वहां पे, उनको एक तो मुआवजा माकूल मिले, चार गुना शायद है ना जी, और किसानों को जो अपने प्रोडक्ट जो हैं वो ट्रकों में लाद के ले जाना पड़ता है, ज़्यादातर ये सेब बागवानों से जुड़ा मसला होता है, उनकी सब्सिडी जो है उसको मतलब उन्हें सब्सिडी ठीक ठाक देने की बात कही उन्होंने, क्या कहेंगे आप?
जी जी बिल्कुल अनिल जी, राकेश टिकैत को आजकल आपने जैसे कहा कि किसानों से ज़्यादा जो है वो सियासत की चिंता है।
हम्म
उनके दौरों को मैं धुआंधार इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि अब उनके दौरों से वो आग नहीं निकलती है जो किसानों के सीने में है।
हम्म
मंडी में ठीक है, उन्होंने एयरपोर्ट की ज़मीन के मुआवजे को चार गुना देने का मुद्दा उठाया और जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उनकी उनके लिए जो है वो सब्सिडी देने, जी जी उनके लिए भी सब्सिडी देने, जी जी
हम्म किसानों के लिए ट्रांसपोर्ट सब्सिडी, हम्म हम्म जो मतलब गाड़ियों में वो अपना सामान भर के ले जाते हैं, जो किराया होता है उस किराए का काफी सारा भुगतान सरकार करे, उनका ये कहना था।
बिल्कुल बिल्कुल उनका ये कहना था बिल्कुल।
हम्म हम्म
तो मगर इसके लिए संघर्षरत किसानों का भी कि कब तक साथ देंगे, किस तरह से साथ देंगे, इस, इस तरह से उन्होंने कोई इस अपनी भूमिका को रेखांकित वहाँ नहीं किया।
जी बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने ओंकार जी, बिल्कुल आपका जवाब जो है बिल्कुल सही दिशा में जा रहा है। आ, himachal में जो किसान है, हमारे पास लैंड सीलिंग एक्ट भी लागू है है ना जी।
जी जी
हमारे पास वो ऐसा नहीं होता है कि हज़ारों कनाल ज़मीन एक ही किसान के पास, एक ही परिवार, ऐसा नहीं होता है। कम ज़मीन होती है, हमें पता है हमारे कुछ कानून है ज़मीन को लेके।
छोटी जोत के किसान हैं ओंकार जी, और बहुत से उनमें से ऐसे हैं जो सिर्फ अपना परिवार पालने के लिए ही फसल उगा पाते हैं, बेचने की बात दूर की है, क्योंकि इनका आंदोलन तो मंडियों में और मैक्सिमम सेल्स प्राइस उस जैसे वहां से शुरू हुआ था ना ओंकार जी, बड़े प्रदेशों में खैर वो मसला है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल।
himachal का मसला कुछ और है ओंकार जी। यहाँ बहुत से किसान अपने परिवार का पेट भरना चाहते हैं अपने खेत से उगी फसल के जरिए, लेकिन यहाँ पे विलन बहुत है, और विलन कौन है? प्रकृति। और प्रकृति में कौन? बंदर और बेसहारा पशु, जिन्हें आम लोग आवारा पशु कहते हैं, लेकिन ये कहा जाता है कि आवारा मत बोलिए, उनको बेसहारा बोलिए, तो हुए बंदर और बेसहारा पशु। आज जब मंडी में सवाल किया गया कि आप उनके विषय में भी क्या कुछ बोलेंगे, तो उन्होंने ये कहा कि हाँ, ये हम तो इस मसले को उठाए रहे हैं, उठाया नहीं उन्होंने। क्या कहेंगे ओंकार जी, इस मुद्दे पर वो क्यों संबोधित करने से चूक गए या नहीं किया उन्होंने?
इसलिए कहा जाना लगा कि ये छोटे राकेश टिकैत जो है वो छोटे और जो मझोले किसान हैं उनकी दिक्कतों को नहीं समझ पा रहे हैं, आरोप लगता है।
ऐसा आरोप लग रहे हैं। हम्म
सरकारों पर दबाव तो ये होना चाहिए अनिल जी कि सीमित होती खेती को जो है वो जंगली जानवरों से बचाया जाए।
हम्म
बंदर हैं, बेसहारा पशु हैं, इनका क्या हल होना चाहिए, मगर वे ऐसे मुद्दे मुद्दों को उठाते नहीं हैं।
हम्म हम्म हम्म
हालांकि जब तक ऐसे मुद्दों, क्योंकि जैसे आपने कहा कि बहुत छोटी जोत है और बड़े गुजारे लायक हम अपना खेती बाड़ी करते हैं, उसको बंदर उजाड़ रहे हैं, तो इन मुद्दों पे राकेश टिकैत अगर himachal आते हैं तो इन मुद्दों पे उनको जो है वो अपना बेबाक राय रखनी चाहिए और प्रशासन से जो है वो अपनी बातचीत करनी चाहिए।
जी हम्म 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 himachal के किसानों को लगता है कि दरअसल राकेश टिकैत साहब यहाँ पे उनका मकसद कुछ और हो सकता है।
जी
किसानों की फिक्र होती तो सबसे पहले वो बंदरों की बात करते या आवारा पशुओं की या बेसहारा पशुओं की करते, जो परिवारों को देखिए राशन डिपो की तरफ देखने के लिए मजबूर कर देते।
जी जी जी
जाहिर है आपकी फसलें बंदर उजाड़ देंगे तो आप क्यों ज़मीनें बीजने पे पैसे खर्च करेंगे, बीजों पे पैसे खर्च करेंगे या फिर बाकी चीज़ पे। आपको पता है बंदरों ने उजाड़ देनी है, छोड़िए, डिपो से ले लेंगे या ख़रीद लेंगे। स्थितियाँ ये हो गई हैं जो एड्रेस नहीं हो रही हैं किसी भी किसान संगठन द्वारा। himachal जो है वो उत्तर प्रदेश नहीं है, वो पंजाब, वो हरियाणा, वो मध्य प्रदेश नहीं है।
बिल्कुल।
himachal की ज़रूरतें कुछ और है, किसानों की दिक्कतें कुछ और है, वो एड्रेस नहीं हो रही है। अच्छा,
आज जब अब मैं बताना चाहूँगा, आज जब अनिल जी उन्होंने मंडी में किसानों के साथ, वैसे तो वो किसानों के साथ दिखे, पर उनको आप देखिए ना कि किसानों की बात करते करते वो अग्निपथ जो योजना था उस पर वो, तो अग्निपथ योजना जो है वो उनसे किसानों से उनसे उनसे क्या लेना देना है, एक अलग विषय है।
हम्म हाँ, मेरा अगला सवाल आपसे यही था। हाँ जी। हम्म
अग्निपथ योजना एक अलग विषय है, किसानों की समस्याएं एक अलग विषय है।
हम्म जी जी
तो राकेश टिकैत जी मतलब एक निशा तीर से कई निशाने करने की कोशिश करते रहते हैं, तो उनको इस तरह से मतलब कि किसानों में उलझन नहीं पैदा करनी चाहिए।
हम्म आ, बिल्कुल सही कहा। मैं दर्शकों को थोड़ा क्लियर कर दूं, ओंकार जी ये कह रहे हैं कि आज जब मंडी में पहुंचे हुए थे राकेश टिकैत तो बड़ी सारी बातें की, हमने बंदरों में नहीं की, आवारा पशुओं पे नहीं की, जो किसानों के लिए असली समस्या बने हुए हैं।
हाँ बिल्कुल
उन्होंने बात की मंडी हवाई अड्डे से प्रभावित किसानों की, चलिए वो मान लेते हैं, ठीक है।
उसके साथ ही उन्होंने, जैसे ओंकार जी आपने बताया, ट्रांसपोर्ट सब्सिडी मान लेते हैं किसानों से जुड़ा मसला था, अब उन्होंने बात कर दी अग्निपथ योजना की।
बिल्कुल हो सकता है।
देखिए, सबसे पहले तो बड़ी बात है, आज़ाद भारत के किसी भी व्यक्ति को किसी भी मसले पर अपनी राय व्यक्त करने का अधिकार है, उनको भी है।
हाँ बिल्कुल
बहुत अच्छा उन्होंने उन्होंने किया, उनका हक था, वो कर सकते थे, ऐसा नहीं कि उनको वो नहीं। लेकिन क्या लोग सवाल उठा रहे हैं कि आप एक किसान नेता के तौर पर himachal आए हैं, आप बात जरा किसानों की समस्याएं की समस्याओं की कर लीजिए, अग्निपथ की ओर आप ले गए। जाहिर है, चलिए वो भी किसानों के पुत्र हैं बहुत सारे जिन्होंने फौज में भर्ती होना, लेकिन फिर भी ये किसानों से उस तरह से नहीं जुड़ता है। ओंकार जी, क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि ये बहती गंगा में हाथ धोने जैसी बात है? क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि राकेश टिकैत असल में किसानों की समस्याओं के बजाय सियासी ज़मीन तैयार करने आए हैं? और जो उनके आरोप हैं उससे तो यही लग रहा है कि वो सत्ताधारी पार्टी जो है himachal की या देश की, जहां पे उनका जिसके खिलाफ आंदोलन था, उसके खिलाफ एक सियासी ज़मीन तैयार कर रहे हैं himachal में, लोगों को थोड़ा सा, किसानों को बता रहे हैं कि देखिए आपके साथ गलत हो रहा है, जबकि उनके असली मुद्दे एड्रेस नहीं हो रहे हैं। फायदा किसका हो रहा है ओंकार जी यहाँ पे?
जी बिल्कुल, जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि अब हर बात को सियासत से जोड़कर बोलते हैं। ऐसे में अनिल जी, हर विचार, हर किसान की अपनी विचारधारा है, उस विचारधारा को वो बहुत जागरूक जागरूक लोग हैं।
हम्म और हिमाचली राजनीतिक रूप से बहुत जागृत लोग हैं। हम्म हम्म
राकेश टिकैत टिकैत के कहने पे कोई भी किसान जो है वो भाजपा भाजपा में नहीं जाएगा और कांग्रेस में नहीं जाएगा।
अपनी विचारधारा या अपनी सोच नहीं बदलेगा। हाँ सही है।
इसलिए वो जब भी himachal आते हैं तो उनको एक समग्र रूप से himachal के जो किसान हैं उनकी समस्याएं देखनी चाहिए।
जी जी जी।
अब उनके आने से किस दल को फायदा होगा, किस दल को नुकसान होगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। मगर प्रयास प्रयास अगर इस तरह से हैं तो ये आने वाले देखेंगे क्या।
प्रयास तो ऐसे ही है, है ना। हम्म हम्म देखिए, himachal और सम्मान देगा और प्रेम देगा टिकैत साहब को, अगर वो himachal के रियल इश्यूज जो है किसानों के, उनको एड्रेस करते हैं, बहुत मेहरबानी होगी।
जी जी हम उनको एड्रेस करना चाहिए। जी जी
ओंकार जी, अभी बीज और फसलों की बात चल रही है, अंतिम प्रश्न मेरा, खाद, ये जो आपके अभी मक्की की बिजाई हो रही है ना खरीफ में, सम, सुनने में आ रहा है कि सब्सिडी जो मिलती है बीज पे किसानों को वो कम कर दी गई है, ये क्या बात हुई?
जी बिल्कुल बिल्कुल, सरकार ने किसानों को अनिल जी बहुत बड़ा झटका दिया है। मक्की के बीज पर सरकार ने सब्सिडी घटा दी है। इसके इसमें से आपको मालूम होगा कि कुछ हिस्सा जो है वो केंद्र से मिला करता था और कुछ हिस्सा जो है सब्सिडी का राज्य सरकार दिया करती थी, मगर केंद्र ने अब इसमें कटौती कर दी है।
हम्म राज्य सरकार। हम्म अच्छा।
मतलब कि एक करोड़ अस्सी लाख या जो भी था तो अस्सी लाख जो है या साठ लाख जो है वो केंद्र ने नहीं दिया है इसमें।
हम्म हम्म
तो इससे आजकल जो किसान जो है मक्की की बिजाई की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए एक झटके के बराबर ही है।
हम्म
अगर सब्सिडी कम होगी तो ऐसा आशंका है कि इसकी बिजाई जो है, बिजाई का क्षेत्र जो है वो भी कम हो सकता है, लागत बढ़।
कम हो सकता है और लागत बढ़ जाएगी ओंकार जी, लागत बढ़ेगी और यील्ड कम होगा तो फिर कुल मिला के किसान का फायदा या तो नहीं होगा या वो कम हो जाएगा।
जी जी बिल्कुल
देखिए ओंकार जी, ये एक बड़ा कॉन्ट्रास्ट है यहाँ पे, ये सब्सिडी कम होना डब्ल्यू टी ओ में बहुत दिनों से बात आ रही है, इवन इंटरनेशनल एरेना में ये खबरें चली हुई हैं कि इंडिया ने एक मूवमेंट लीड की वहां पे विकसित देशों के खिलाफ, जो कह रहे थे कि सब्सिडी हटाइए या कम कीजिए। भारत ने कहा कि हमारे किसानों की ज़रूरतें हैं, इसलिए हम सब्सिडी में कोई कमी नहीं करेंगे। बहुत दुआएं मिली किसानों की ओर से केंद्र सरकार को, मोदी साहब को भी, सबको भी। लेकिन ये बड़ी चौंकाने वाली बात है कि उस फ्रंट पे पीयूष गोयल साहब गए थे वहां पे भारत को रिप्रेजेंट करना है, उस मंच पे इतनी वाहवाही लूटने के बावजूद अगर सब्सिडी खेतों के एक मक्की के बीज की कम हुई है ओंकार जी, तो फिर ये चिंतनीय है। ये पता नहीं क्यों बताया नहीं गया, शायद बात सामने आ जाए कि केंद्र ने ऐसा क्यों समझा कि मक्की के बीज पे कम कर देते हैं। himachal में बहुत बड़े एरिया में मक्की बीजी जाती है, क्योंकि यहाँ पे आपने सिंचाई की सुविधाएं नहीं दी है, माफ कीजिए। सरकार कोई भी रही हो, himachal की ज़मीन भगवान भरोसे है, पानी के जो मिलता है वो बारिश से मिलता है, तो मक्की ही बीजनी पड़ेगी जी, धान तो नहीं बीज पाएंगे हर कहीं, क्योंकि आप सिंचाई के प्रबंध तो आप लोगों ने किए नहीं है हमारे नेताओं ने, तो सब्सिडी तो नहीं घटाते सरकार। खैर बात करेंगे इस पर।